हेलो दोस्तो आपका स्वागत है अंडर्वर्ड एक ऐसी दलदल है जिसमें अगर कोई फस गया तो फस्ता ही चला जाता है आदमी निकलना भी चाहे तो कानून के रखवाले उसे वहां से निकलने नहीं देते इसलिए किसी ने कहा है तो चलो अंडर्वर्ड पे बनी इस एक्शन पैक मुवी का एक्स्प्लेनेशन देखते है पिछले पार्ट में आपने देखा डैनियल को मारके लिंकन वुशिंग सिंडिकेट का चेर्मन बन जाता है और चेर्मन बनने में उसे जीमी, जैक और जेट ने काफी मदद की थी इक्शन में क्या होने वाला है जेंजेन चैना डेवलेप करने का जीमी का इरादा है जीमी जो वुशिंग सिंडिकेट का मेंबर है और कभी शौटगन नाम के सीनियर माफिया के साथ काम किया करता था। जीमी अब बिजनेसमेन बन चुका है वो जैंजेन में लॉजिस्टि को finance कर रहा है उसकी एकी condition है जीमी अंडरवर्ड से अपने सभी रिष्टे तोड़ दे वरना इसका असर आगे जाके उनकी company पर पढ़ सकता है इस project के process के लिए जीमी को government officers को 20 million की घूस देनी है याने रिश्वत देनी है जिसके लिए जीमी तयार भी है जीमी अपनी wife शायना से कहता है कि उसने Hong Kong छोड़के यही पर रहने का फैसला किया है जिसके लिए उसने जगा भी देखी है इतना ही नहीं उसने ये भी सोचा है कि अपने एक बेटे को वो लॉयर बनाएगा तो दुसरे को डॉक्टर जीमी हमेशा के लिए अंडरवल की दुनिया छोड़ना चाता है शाम को चेर्मन लिंकन डिनर पे अपने लोगों को बुलाता है सबजेक्ट है वुशिंग सिंडिकेट का आने वाला इलेक्शन पिछले दो साल से लिंकन चेर्मन रहे चुका है जो आपने पिछले पार्ट में देखा होगा इस इलेक्शन के लिए जैक खड़ा होना चाता है वो अपने नाम का सुजाओ देता है मगर जेट और बाकी मेंबर इस बात के लिए राजी नहीं क्योंकि जैक पुलीस वाले के मर्डर में जेल काट चुका है लिंकन भी उसे डायरेक्ली सपोर्ट नहीं कर रहा जैक धमकी देता है ये इलेक्शन जितने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है सब की नजरे जीमी पे है क्योंकि सही मायने में सिंडिकेट का अगला चेर्मेन बनने के लिए वो ही परफेक्ट कैंडिडेट है मगर जीमी बिजनेसमेन बनना चाता है उसे किसी क्राइम सिंडिकेट का चेर्मन बनने में कोई इंट्रेस्ट नहीं सोनी नाम का मेंबर जीमी को सपोर्ट करता है, क्योकि वो भी जीमी के कंस्रक्षन बिजनेस में इंट्रेस्टेड है, शाम को जीमी एक बिजनेस पार्टी में जाता है, जहां जीमी की मुलाकात पुलिस चीफ डॉसन से होती है, डॉसन बड़ा शातीर आदमी है, वो जीमी का पूरा बायोडेटा जानता है, डॉसन लिंकन से नफरत करता है, क्योंकि पुलिस लिंकन को कंट्रोल करने में नाकाम्याब रहे चुकी है, वो जीमी से पुछता है, क्या वो अगला इलेक्शन लड़ने जा रहा है, जीमी ना कहता है, वाश्रूम में डॉसन जीमी से कहता है, कि जीमी का दोस्स सोनी चाइना में गैंबलिंग पारलर चलाता है तो पुलिस की उस पे नजर है दो दिन में वो गैंबलिंग का पैसा कलेक्ट करने शेंजेन आ रहा है तो उससे दूर रहो अब एंफॉर्मेशन मिलते ही जीमी दोस्स के नाते सोनी को आगा करने की कोशिश करता है मगर कई फोन करने के बावजुद वो सोनी को कॉन्टेक्ट नहीं कर पाता कुशिंग सिंडिकेट का सेक्रेटरी अंकल टॉमी चाता है कि जीमी इलेक्शन लड़े सिंडिकेट को एक अच्छे लीडर की जरूरत है मगर जीमी उससे कहता है कि वो ऐसा कोई गयर कानूनी काम नहीं करना चाता जिससे उसके बिजनेस करियर पे असर पड़े टॉमी उससे कहता है कि सिंडिकेट छोडने से वो अपना पाश्ट मीटा नहीं सकता सिंडिकेट ने उससे इतना अमीर और काबिल बनाया है कि वो बड़ा बिजनेसमैन बन सके अब वो सिंडिकेट से मूँ नहीं फेर सकता या लिंकन जेट के काम से खुश है जो अब लिंकन का राइट हैंड बन चुका है वो जेट पे डैनियल के आदमी को मारने का काम सोपता है जिस डैनियल का मर्डर पिछले पार्ट में लिंकन ने किया था लिंकन जेट को प्रॉमिस करता है कि वो उससे सिंडिकेट का अगला चेर्मेन बनाएगा लिंकन की बातों में आके जेट सरे आम उस आदमी का murder करता है तो यहां जीमी सोनी के आदमी बुशी को अपने टीम को join करने का offer देता है सोनी का phone अभी भी switch off है दुसरे दिन जीमी एक restaurant जाता है जहां government के एक officer को उसे घुस का पैसा देना है वो officer जीमी को construction का permit देता है बुशी पैसा लेके आता है जो उस officer को दिया जाता है तभी जीमी की नजर पासी के table की और जाती है जा सोनी gambling का पैसा अपने आदमी से collect करने आया है मगर पुलिस ने सोनी को trap किया है जीमी सोनी को आगा करने के लिए phone करने की कोशिश करता है मगर phone switch off आता है तो अब एक वेटरेस के जरिये वो सोनी को message भेजता है कि पुलिस ने उसे घेर लिया है मगर वो वेटरेस भी पुलिस ही निकलती है तो अब जीमी पुलिस की नजर में आ जाता है जीमी वहाँ से भागने की कोशिश करता है मगर सोनी के साथ जीमी को भी एरेस्ट किया जाता है गवर्मेंट ओफिसर को रिश्वाद देने की जुरुम में उसे लॉक अप में डाला जाता है यहां syndicate के member में ये बात फैलती है कि Lincoln इस बार भी election लडने जा रहा है जो syndicate के उसुलों के खिलाफ है कोई भी member सिर्फ एकी बारी chairman का election लड़ सकता है फिर भी कुछ member Lincoln को support करने को तयार है मगर uncle Tommy नहीं मानेंगे Jack ने chairman के लिए अपना नाम दिया है मगर Jack को तो कोई भी chairman नहीं बनाना चाता उस पर बहुत criminal cases चल रही है काफी लोग Jimmy के favor में है वो Lincoln से कहते है कि अगर Jimmy उसके opposite खड़ा हुआ तो Lincoln की हार पक्की है या lock up में रखे Jimmy को Dawson छूडाता है Dawson Jimmy से कहता है तुम Hong Kong के citizen हो मगर तुमें China में arrest किया गया है हाला कि अब दोनों एकी देश का हिस्सा है मगर कानून अलग है तो आप criminal record के बलबुते पे तुम या मिनलेंड चाइना में business नहीं कर सकते अपने logistic business center को भूल जाओ वैसे कई criminal चाइना में business कर रहे है क्योंकि उन्होंने हमारे साथ setting की है तुम भी कर सकते हो Jimmy तयार होता है Dawson कहता है तुम Wushing Syndicate के top के member हो अगर तुम उसके chairman बन गए तो तुमें business के लिए यहां permission दी जाएगी दूसरी और Lincoln के बेटे Tony को लेके उसकी school की principal Lincoln को school बुलाती है principal Lincoln से कहिती है तुमारा बेटा बुरी संगत में है class attend नहीं करता गैंग के साथ मिलके मारपिट करता रहता है principal Lincoln को warn करती है कि Tony की हरकते आईसी ही रही तो उसे school से निकाला जाएगा Lincoln अपने आदमी से कहिता है यह मालूम कर लो Tony किन लोगों की संगत में रहता है यहां Jimmy अपने पुराने boss shotgun से मिलता है और chairman के election के लिए खड़े रहने का अपना इरादा जाहिर करता है shotgun उसे अपने पुराने syndicate के सातियों से मिलता है और कहिता है कि अगर वो election लड़ेगा तो यह लोग उसे support करेंगे तो Sony Jimmy को बोई नाम के एक contract killer से मिलवाता है क्योंकि अब जब Jimmy election लड़ने जा रहा है तो उसे ऐसे bodyguard की ज़रूरत पड़ेगी बोई Jimmy से कहता है कि वो उसे protect करेगा मगर इस काम के वो अच्छे खासे पैसे भी लेगा और अगर पैसे नहीं मिले तो वो Jimmy को भी मारेगा Jimmy तायर होता है Jimmy के election लड़ने की खबर सुनके Lincoln और Jack दोनों disturb हुए है तभी Lincoln Jack से कहता है कि इस बार भी वो election लड़ना चाता है वो सुनके Jack हडबड़ा जाता है क्योंकि chairman के election के लिए Lincoln ने उसे support करने का promise किया था Lincoln Jack से कहता है कि वो next time election लड़े Jack उससे कहता है कि क्यों ना इस बार दो chairman बनाए जाए एक तुम और दूसरा मैं वो सुनके Lincoln हसने लगता है क्योंकि दो साल पहले यही बाट Daniel ने उससे कही थी तब Lincoln ने उसे मार दिया था Lincoln Jack को मना करता है तो इस बार Jack Lincoln को मारने मोडता है कि तभी कुछ टूरिश्ट वहाँ आ जाते है तो Lincoln को मारने का अपना idea वो ड्रॉप करता है Lincoln मरते मरते बच जाता है दोनों फैसला करते है कि पहले वो Jimmy को खतम करेंगे बाद में अपना फैसला करेंगे यहां election को लेके सभी गैंग मेंबर की meeting होती है मेंबरों में काफी भहस होती है एक मेंबर Jimmy से कहता है कि उसका वो boxing coach बुशी पुलिस का informer है जिसकी वज़ा से पिछली बार सोनी और Jimmy पकड़े गए थे गलत लोगों को Jimmy ने अपनी संगत में रखा है Jimmy उनसे कहता है matter को सुलजाना वो जानता है और बुशी का फैसला वो जल्दी ही करेगा तो अगली ही राज Jimmy बुशी को एक बोट पे ले जाके कुछ गुंडों के जरीये पानी में डुबो के मार देता है तो यहां Lincoln Jimmy के business partner वोकिन को किड्नेप करता है जिसके पैसे के दम पे Jimmy उचल रहा है जैक मोटू को और वोकिन को एक कॉफिन में बंद कर देता है क्योंकि मोटू भी कुछ काम का नहीं रहा अब Lincoln Jimmy से मिलता है और उससे कहता है कि election से वो अपना नाम हटा है वरना उसके business partner को मार दिया जाएगा Jimmy Lincoln से कहता है उसे मारने से तूम मेरा इरादा नहीं बदल सकते उस पर Lincoln उससे कहता है बिजनेसमेन बनना है तो बनो गैंक्स्टर बनके क्या उखाड़ोगे Jimmy उससे कहता है इस बार या तो तूम रहोगे या मैं रहूंगा तो Lincoln भी उससे कहता है जल्दी ही वोक इन की डेड़ बोड़ी उसे भेज दी जाएगी अब Jimmy Lincoln को धमकी देता है कि अगर ऐसा हुआ तो बहुत लोग मरेंगे अगले दिन Lincoln अपनी वाइफ के मेमोरियल जाके उसके अंदर छुपाया हुआ ड्रैगन बैटन निकालता है अंकल टॉमी लिंकन से कहते है कि वो दुबारा इलेक्शन नहीं लड़ सकता ये सिंडिकेट का रिवाज है हर मेंबर जिंदगी में स्रिफ एकी बार इलेक्शन लड़ सकता है वरना चेर्मन की पोश्ट को लेके गैंग वर होगा एक का लालच सब को ले डुबेगा अगला चेर्मन जिमी ही बनेगा तो अब लिंकन अंकल टॉमी को सीडियों से नीचे धक्का देके मार देता है और फिर ड्रैगन बैटन अपने एक आदमी के हवाले करके उससे कहता है कि वो उसे चायना में कई छुपाए अब लिंकन जिमी को मारने की सुपारी जेट को देता है वो जेट से कहता है कि जिमी सब को मेरे खिलाब बढ़का रहा है लिंकन जेट को प्रॉमिस करता है कि दो साल बाद होने वाले अगले इलेक्षन में वो उसे चेर्मन बनाएगा तो रात को जेट जीमी को मारने निकलता है जीमी शायना के साथ एक रेस्टोरन में डिनर करने आया है रेस्टोरन के भार कार से चक्कर काट रहे जेट को जीमी देख लेता है और डिनर कैंसल करके शायना को पिछले दरवाजे से भार निकलने कहता है तबी उसे अंकल टॉमी के मोद की खबर मिलती है वो समझ जाता है लिंकन सिधा लड़ाई पे उतर आया है जेट शायना को होस्टेज बना लेता है जीमी का बॉडिगार्ड बोई जेट को मारने मोड़ता है मगर जीमी उसे रोकता है जीमी जेट की कार में बैटता है जेट की बोड़ी लैंग्वेश से जीमी समझ जाता है कि वो उसे मारना नहीं चाता जीमी उससे कहता है तुम हिट मैन हो तो तुमने मुझे मारा क्यों नहीं जेट उससे कहता है लालज दे के कोई भी मुझसे गलत काम नहीं करवा सकता मैं एक दिन चेर्मेन जरूर बनूंगा मगर सिंडिकेट की रूल्स पे चलके जेट जिमी को छोड़ देता है अब बोई के जरीय जिमी लिंकन के खास आदमियों को उठा लेता है वो उनके हातों ही लिंकन का मर्डर करवाना चाता है ताकि कोई उस मर्डर का कनेक्शन उसके साथ ना जोड़े मगर काफी टॉर्चरिंग के बाद भी वो लोग लिंकन का मर्डर करने को तयार नहीं होते उन्हें पैसों का लालज भी दिया जाता है मगर फिर भी वो टस से मस नहीं होते तो अब Jimmy ऐसा कदम उठाता है जिससे हमारे रोंग्टे खड़े हो जाते है वो उन में से एक आदमी के शरीर के टुकडे करता है और उसका खिमा बना के कुट्टो को खिलाता है Jimmy की वो हैवानियत देखके बाकी बच्चे हुए लिंकन के वो लोग होफ में चले जाते है और लिंकन को मारने को तैयार होते है अब Jimmy को अपने पार्टनर वोकिन को धुन्डा है जिसे लिंकन ने किड्नेप किया है तो उसे पता चलता है कि दो दिन पहले लिंकन एक फ्युन्डरल शॉप आया था यहां लिंकन भी Jimmy के मर्डर की सुपारी Jack को देता है दुसरी और बोई फ्युन्डरल शॉप में जाके वहाँ पैरा दे रहे लिंकन के आदमियों को एक एक करके मारता है और वोकिन को धुन्टा है तो बाहर Jack, Jimmy का रास्ता रोकता है Jack कार में बैटे Jimmy को मारने जाता ही है कि तभी उसे फ्युन्रल शॉप से फोन आता है कि Jimmy का आदमि वोकिन को छुड़ा के लेके गया तो Jack फ्युन्रल शॉप की तरब भागता है Jimmy भी कार से शॉप की तरब भागता है यहां बोई वोकिन को बन की हुई कॉफिन को एक ट्रक में चड़ा रहा होता है कि तभी जैक और उसके आदमी वहाँ आके बोई पे हमला करते है जीमी भी वहाँ पहुचता है तो आकरी सासे गिंदरा बोई उसे दिखता है जैक ने उसकी वह हलत की है तभी पुलिस वहाँ आती है तो कॉफिन को पुलिस के हवाले करके जीमी वहाँ से भागता है जैक भी भाग जाता है दुसरी और लिंकन का बेटा टोनी कुछ छपरी गुंडो की गैंग जोइन करने जाता है तभी लिंकन और उसके लोग वहाँ आके उन छपरी लड़कों को मार देते है वो देखके डर के मारे टोनी वहाँ से भागता है लिंकन कार से उसका पीछा करने लगता है तो पिछली सिट पे बैटे उसके लोग जिने जीमी ने किड्नैप किया था वो लिंकन को भेऊश करके उसे किड्नैप करते है जाहिर है किसी सुमसान जगा ले जाके लिंकन की डेड़ बोडी को दफनाया गया होगा दुसरे दिन वोटिंग के दिन सिंडिकेट के सभी मेंबर्स की मिटिंग होती है अब सिंडिकेट का सेक्रेटरी शॉटगन को बनाया गया है लिंकन को अपसेंट डेक के सभी हैरत में है सभी को शक है कि कई जीमी ने तो उसे नहीं मार दिया जीमी शपत लेता है कि उसने लिंकन को नहीं मारा तो अब बिना किसी कॉंपिटिशन के चलते जीमी को सिंडिकेट का नया चेर्मन घोशित किया जाता है जीमी यही सोचता है कि दो साल बाद वो अंडर वर्ल को गुडबाई करेगा एक रात कार से घर जाते हुए वो देखता है कि कुछ गुंडे चौपर लेके जेट को मारने दोड़ रहे है जेट उनसे जान बचा के भाग रहा है जीमी कार रुका के जेट को अंदर लेता है और उन गुंड़ो से उसकी जान बचाता है एक दिन जेट ने उसे नमार कर उसकी जान बचाई थी तो आज जीमी ने जेट को बचा के उसका वो करजा चुकाया था वो जेट को अपना visiting card देता है और उससे कहता है कि कभी जरूरत पड़ी तो बे जीजक उससे contact करे मगर कार से उतरने के बाद जेट उस card को dustbin में फेक देता है वो जान चुका है सब एकी थाली के चट्टे बट्टे है आज दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे और कल उसी हाथ से पीट में चाकू भोग देंगे अगले दिन जीमी अपनी construction site जाता है पुलिस चीफ डॉसन ने उसे logistic center बनाने के लिए NOCD है डॉसन नए business की शुबकामनाए जीमी को देता है उसका criminal record भी मिटा दिया गया है अब डॉसन जीमी को dragon बैटन देता है जो उसने लिंकन के आदमियों से हसिल किया था जीमी डॉसन से पुछता है कि इतनी मेरबानिया क करके वो आखिर चाता क्या है डॉसन उससे कहता है आज के बाद तुम हमेशा के लिए उशिंग सिंडिकेट के चेर्मन बने रहोगे तुमारे बाद तुमारे बेटे तुमारे पोते उनके पोते चेर्मन की गद्दी चलाएंगे उशिंग में election रिवास खतम हो जाना मगर इस बात के लिए जीमी तयार नहीं दो साल बाद वो इस गंदे दंदे को हमेशा के लिए अलविदा करना चाता है बिजनेसमेन बनना चाता है अपनी आने वाली नसलो को गैंक्स्टर नहीं बनाना चाता वो अपने बेटे को डॉक्टर लॉयर बनाने के सपने देख र उसे अपने हाथ की कटपुतली बनाना चाता है, वो जीमी का इस्तमाल करना चाता है, डॉसन उससे कहता है, वो तो सरिफ चाइना और होंकों को सेफ करना चाता है, जीमी चाकर भी अब यूटन नहीं ले सकता, वो डॉसन की जाल में पूरी तरह फस चुका है, डॉसन ने इंडिकेट की चेर्मंशिप सिर्फ एकी घराने में रहने वाली थी। उस बैटन का आप कोई उप्योग नहीं था। जीमी के सब सपने चकना चुर हो चुके थे। वो अपनी फियांसी शायना से मिलता है। शायना उसे खुश खबरी देती है कि वो प्रेगनंट है। जीमी क फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।